हाँ सो वेलकम बैक गाइस, मेरा नाम लान है और हाल ही में हमने एक ट्यूटोरियल बनाया था कि आप नंबर कैसे port कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आप देखेंगे तो दिव्यांश लिखता है कि सर Jio का नंबर को कैसे port करते हैं। आइए आज दिव्यांश जी का सवाल ये करके देखते हैं। तो मैंने जैसे कि बताया था, आप जब भी कोई नंबर port करते हैं आपको 1900 में port with the number message करना होता है। तो जैसे कि इस पर्टिकुलर केस में हम जाएंगे अपने messages में और फिर messages में जाके हमें 1900 पे मैसेज भेजना है। तो फ़िलहाल आप देख सकते हैं कि मैंने अपना idea port के लिए रिक्वेस्ट भेजा था। अब मेरा जो Jio sim है वो मेरा SIM 1 में है, तो यानी फर्स्ट SIM से मुझे ये मैसेज भेजना है। और पहले मैं मैसेज टाइप कर लेता हूँ जो कि होगा port और फिर Jio का नंबर। मेरा Jio का नंबर जैसे मैं यहाँ पे एंटर कर देता हूँ और फिर मैं क्या करूँगा, मैं अपने SIM 1 से ये रिक्वेस्ट भेजूँगा क्योंकि मेरा SIM 1 में Jio का नंबर है। तो मैं अभी इसको भेज देता हूँ। तो अभी आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा है messages would like to send a message, ये वगैरह वगैरह। उसके बाद ये जैसे कि मैसेज जा रहा है और फिर जैसे कि आप देख सकते हैं हमें 1901 से Unique porting code, एक 6 डिजिट का कोड आ जाता है और ये जो है हमारे पास अब जो आया 4 दिन के लिए वैलिड है। हमें अब ये Unique porting code जो है ये लेके जाना होगा जो भी किसी कैरियर में हमें ये नंबर रिटेन करना है। मान के चलिए हमें Jio का अच्छा सर्विस नहीं मिल रहा था, हम चाहते हैं कि नंबर तो रिटेन करें लेकिन हम इसमें अब idea का नेटवर्क चलाएं क्योंकि idea हमारे रीजन में अच्छा है। तो मैं ये Unique porting code और Jio के इस नंबर का लास्ट बिल पेमेंट लेके idea के शॉप में चले जाऊंगा। वहाँ पे वो मुझे एक कंज्यूमर, Consumer acquisition form भराते हैं, एक नॉर्मल फॉर्म, और मेरे बायोमेट्रिक करवाएंगे या मतलब Aadhar वेरिफिकेशन या जो भी कुछ हो। उसके बाद मुझे उनको शायद 7 या 19 रुपये कुछ तो ऐसे पैसे हैं जो मुझे देना होता है, पोर्टिंग चार्जेस जिसे हम कहते हैं। 3 दिन के बाद रिक्वेस्ट प्रोसेस हो जाता है। जम्मू कश्मीर में ये करीब अब भी 15 दिन लगते हैं। उसके बाद आपको एक नया SIM दे दिया जाएगा जिसमें अब नंबर तो आप वही यूज़ करोगे जो आपका पहला वाला है, यानी कि आपका Jio का नंबर आप यूज़ कर पाओगे, लेकिन इस वक्त आप Jio के सर्विसेज नहीं, आप idea के सर्विसेज यूज़ कर सकते हैं। कुछ लोग का ये सवाल रहता है कि जी मेरे Jio में कुछ बैलेंस था, क्या मैं आप इसे यूज़ कर पाऊँगा idea में? नहीं, आपके जो भी बैलेंस थे वो Jio में थे, अभी आपको idea ही लेना है। Idea में क्या कोई मैंडेटरी प्लान लेना है? नहीं, idea के सारे जो भी प्लान्स हैं वो सारा का सारा आपको अवेलेबल है। इसको छोड़ के भी कोई भी वगैरह वगैरह सवाल अगर आपको है तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में लिख-, लिखिए। जैसे हमने Dibyansh का सवाल लिया था वैसे आपका भी सवाल लेंगे और कुछ इसी प्रकार से आप अपने Jio के नंबर को port कर सकते हैं। आप प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे बेल आइकन को दबाए रखें, जिससे कि हम और भी प्रोत्साहित हों इस तरीके के ट्यूटोरियल्स बनाने के लिए। Thank you so much. उम्मीद करते हैं कि आज का आपको, आज का हमारा ये ट्यूटोरियल आपको पसंद आया होगा। मेरा हिंदी अगर सही नहीं है तो प्लीज़ मुझे माफ़ कर देना। Thank you so much. God bless. Good bye.